आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
This question we have given, if an ammeter is to be used in place of a voltmeter, then we must connect with the, with the ammeter a option 1 low resistance in parallel, option B low resistance in series, option C high resistance in parallel and option D high resistance in series. ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको हम जनरली पेपर में करके ही जाते हैं। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक ammeter को हम यूज करते हैं in the place of voltmeter. Voltmeter की जगह पे हम ammeter को यूज कर रहे हैं। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि then we must connect with the ammeter. Ammeter के साथ जो हमारा रेजिस्टेंस होता है उसको हम कैसे कनेक्ट करते हैं और रेजिस्टेंस का नेचर क्या होता है, लो होता है या फिर हाई होता है। अगर लो होता है तो उसको पैरेलल में कनेक्ट करते हैं या सीरीज में करते हैं, अगर हाई है तो उसको पैरेलल में करोगे या सीरीज में करोगे, ऐसा ऑप्शन दिया है। तो हमें पता है कि जो ammeter होता है, ammeter में क्या होता है, अगर कि हमारे पास क्या था, ये गैल्वेनोमीटर था जिसमें अभी करंट कितनी फ्लो कर रही है आईजी, गैल्वेनोमीटर में करंट कितनी फ्लो कर रही है आईजी। इसको हमें क्या बनाना था, ammeter बनाना था। तो यहाँ देखो ammeter कैसे बनाते हैं, यहाँ पे देखो इस तरह से हमारा एक गैल्वेनोमीटर होता है, ठीक। यहाँ पे देखो इस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में, इस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में एक ऑफ शंट रेजिस्टेंस, जिसको बोला जाता है shunt resistance, very small resistance होता है, उसको ऐड कर देते हो। तो ये देखो हमारे पास जो रेजिस्टेंस है, कौन सा रेजिस्टेंस है हमारा, जिसको बोलते हैं शंट रेजिस्टेंस, ये हमारा है शंट रेजिस्टेंस, ये बहुत ही स्मॉल होता है शंट रेजिस्टेंस। ये क्या होता है, यहाँ पे अंडरलाइन इसको देख सकते हो, ये इसका जो वैल्यू होता है ना वेरी स्मॉल होता है, वेरी स्मॉल, और इसको पैरेलल में लगाते हैं, तो पैरेलल में ही लगाते हैं। देखो यहाँ पे देखो शंट रेजिस्टेंस था, लेट्स से इसकी वैल्यू जो रेजिस्टेंस की वैल्यू थी मान लेते हो हमारे पास एस था, आर भी ले सकते हैं, ये हमारा आई जी था। तो यहाँ से देखो जो ये रेजिस्टेंस आपने लगाया है, देखो इस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में आपने लगाया है, गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में ही लगाया है, हमारा क्या बन जाता है, ammeter बन जाता है, इसको कहते हैं हमारे पास ammeter. ये हमारा क्या होता है, ammeter होता है। जब आप गैल्वेनोमीटर में एक शंट रेजिस्टेंस जिसकी value very small shunt resistance को आप पैरेलल में लगा देते हो, देखो इस गैल्वेनोमीटर का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, इस गैल्वेनोमीटर का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा। अच्छा, आपने जो शंट लगाया उसका रेजिस्टेंस वेरी स्मॉल रेजिस्टेंस आपने पैरेलल में कनेक्ट किया है गैल्वेनोमीटर के, तो इस तरह से इसको कहते हैं हमारा ammeter. अगर यहाँ पे देखो मान लेते टोटल करंट यहाँ पे अभी देखो फ्लो कर रही थी इस तरह से, कुछ करंट आई थी और गैल्वेनोमीटर में कितनी करंट जा रही थी आई जी। अच्छा, और यहाँ पे देखो जो बची हुई करंट होगी, मान लेते टोटल करंट आई थी, तो रेजिस्टेंस शंट रेजिस्टेंस में कितनी करंट जाएगी, देखो I minus I G, shunt resistance में I minus I G current जाएगी। तो यहाँ से देखो दोनों के अक्रॉस, इस गैल्वेनोमीटर और शंट रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल सेम होगा क्योंकि हमने पैरेलल में कनेक्ट किया है। तो पोटेंशियल V इक्वल्स टू होता है आई इंटू आर। तो देखो गैल्वेनोमीटर में कितनी करंट जा रही है आई जी इंटू, मान लेते हैं गैल्वेनोमीटर का जो रेजिस्टेंस था जी था, इज इक्वल्स टू शंट में कितनी करंट जा रही है आई माइनस आई जी, और शंट का जो रेजिस्टेंस था एस था। तो इस तरह से हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि हमारे पास गैल्वेनोमीटर या शंट में कितनी करंट फ्लो करेगी। ये आ गया हमारे पास। यहाँ से अगर आई की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो I इक्वल्स टू आता है हमारे पास, देखो आई जी और यहाँ पे क्या आता है हमारे पास G plus S divided by क्या होता है हमारे पास एस। एस क्या होता है हमारे पास शंट रेजिस्टेंस, बहुत ही स्मॉल होगा, बहुत ही स्मॉल शंट रेजिस्टेंस होता है, तो इसको हम कहते हैं एमीटर। ये हमारा एमीटर बन जाता है। तो एमीटर में देखो हमारे पास जो रेजिस्टेंस होता है उसको रेजिस्टेंस होता है लो, और किसमें कनेक्ट करते हैं हम पैरेलल में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। जो भी आपने रेजिस्टेंस लगाया इसको हमने यहाँ पे शंट रेजिस्टेंस भी बोला जाता है। ये शंट रेजिस्टेंस देखो किसमें लगा है, गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में लगा है। देखो गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में कनेक्ट हुआ है, इसकी प्रॉपर्टी आप देख सकते हो पैरेलल लगा है। अच्छा, और ये क्या है, वेरी स्मॉल है, तो ये दोनों होता है पैरेलल लगता है और बहुत ही स्मॉल होता है, तो क्या बन जाता है हमारा एमीटर बन जाता है। उस डिवाइस को क्या नाम देते हैं, एमीटर नाम देते हैं। तो हमें एमीटर ही बात करना था, voltmeter की जगह पे हमने एमीटर यूज किया है, तो एमीटर में जो आप रेजिस्टेंस लगाओगे वो बहुत ही कम होगा, लो होगा, और पैरेलल में आप कनेक्ट करोगे, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।